Hello friends, welcome back to my channel. जय श्री कृष्णा, जय माता दी, राधे राधे, हर हर महादेव। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो आपसे प्यार करते हैं या नहीं। तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड बटन को क्लिक करके, साथ ही बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। आपको स्क्रीन पर तीन कार्ड दिखाई दे रहे होंगे, पहला, सेकंड और थर्ड। इन तीनों कार्डों में से, इन तीनों पे, pile number one, pile number two और पाइल नंबर सेकंड, इन तीनों में से आपको कोई फर्स्ट नंबर का कार्ड चूज़ करना है, सेकंड नंबर का कार्ड चूज़ करना है या थर्ड नंबर का कार्ड चूज़ करना है, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। जो भी कार्ड आपको अपनी ओर आकर्षित कर रहा है उस कार्ड को सबसे पहले चूज़ करें, आंखें बंद करें, अपने ईश्वर से, अपने इष्ट से, जिस भी शक्ति को, जिस भी यूनिवर्स को आप मानते हैं उनका नाम लीजिए, उनसे प्रार्थना करिए कि इस कार्ड के माध्यम से हमारे माइंड के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तीनों कार्ड में से कोई एक कार्ड जल्दी से चूज़ कर लीजिए। तो कार्ड तो आपने चूज़ कर ही लिया होगा। अब देख लेते हैं कि आपकी किस्मत में क्या लिखा है, क्या वो आपसे प्यार करते हैं। तो फर्स्ट नंबर का कार्ड जिस किसी ने भी चूज़ करा है, तो दोस्तों जिस किसी ने भी फर्स्ट कार्ड चुना है उनके लिए हम यही कहना चाहेंगे कि प्रेम के लिए यह कार्ड थोड़ा सा दिक्कत वाला दिखाई दे रहा है। मून Tarot कार्ड का मतलब यही होता है दोस्तों कि आप जीवन में असुरक्षा और परेशानियों का सामना कर रहे हैं। आपको जल्दबाजी में काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जो भी देख रहे हैं वो एक भ्रम हो सकता है। यानी कि अगर आप सोच रहे हैं कि सामने वाला व्यक्ति आपसे प्यार कर रहा है तो ज़रूरी नहीं कि वो आपसे उतना ही प्यार करता हो जितना आप कर रहे हैं। यहाँ थोड़ी सी भ्रम की स्थिति हमें दिखाई दे रही है। आप अपनी प्रवृत्ति पर भरोसा करें और अपने अवचेतन मन की सुने, लेकिन दीर्घकालीन संबंध को स्थापित करने का अगर आप प्रयास कर ले हैं कर रहे हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि जो इस पार्टनर के साथ अभी आप रिलेशन में हैं वो लॉन्ग टाइम तक आपका साथ निभाएगा, तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सोचने वाली बात आ जाती है, क्योंकि आप अभी तक नहीं जानते हैं कि उन्हें कैसे प्राप्त किया जाए। यानी कि कुल मिलाकर आपको अभी थोड़ा रुकना चाहिए। जिस व्यक्ति के बारे में आप सोच रहे हैं तो वह व्यक्ति भी आपके लिए अभी तक पूरी तरह से सीरियस नहीं है। कहीं ना कहीं उनके दिमाग में आपके लिए थोड़ा सा भ्रम चल रहा है। हो सकता है कि वो व्यक्ति आपको चाहता हो, लेकिन अभी उसे थोड़े समय की ज़रूरत है। अभी समय चल रहा है कि उस व्यक्ति के मन में आपके लिए थोड़ा सा बेचैनी महसूस हो रही है, वो कंफ्यूज हो रहा है, उसे समझ में नहीं आ रहा है वो क्या करे। कभी तो वो आपको हाँ कर देता है, अच्छे से बात करता है और कभी वो आपसे गुस्सा हो जाता है, बहुत ही बेचैनी उसे फील होती है और वो बिल्कुल आपको इग्नोर करता है। तो ये इस कंडीशन में होता है दोस्तों, किसी का एकदम से अच्छा हो जाना, फिर किसी का एकदम से बुरा हो जाना, ये सारी कंडीशन उसके माइंड के कंफ्यूजन पर क्लियर होती है। उसका कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है आपको लेकर, यानी कि अगर फर्स्ट नंबर का कार्ड आपने चूज़ किया है तो आपको सिर्फ अच्छे समय का इंतज़ार करना है। अभी जो चल रहा है उसे चलने दीजिए, अगर कोई इग्नोर कर रहा है तो आप भी उसे इग्नोर करिए। किसी को भी ज़्यादा टेंशन देना या किसी के साथ बहुत ज़्यादा क्लोज होना आपके फ्यूचर के लिए आपको दिक्कत खड़ी कर सकता है। यानी कि कुल मिलाकर अभी आपको अपने रिलेशन को थोड़ा सा रुक कर समय देने की ज़रूरत है। अभी बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है, सिर्फ अच्छे समय का इंतज़ार करिए। सेकंड नंबर का कार्ड जिस किसी ने भी चूज़ किया है दोस्तों, आपके लिए तो बहुत ही गुड न्यूज़ है। रियली आप बहुत लकी हैं। अगर आप अभी किसी के साथ रिलेशन में हैं और आगे अगर आप किसी के साथ रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, किसी के साथ आप बहुत ज़्यादा अटैचमेंट में हैं, क्लोज में हैं, तो वो व्यक्ति भी आपसे उतना ही प्रेम करता है। घबराने की बात नहीं है बिल्कुल भी। जिस किसी ने भी सेकंड नंबर का कार्ड चुना है दोस्तों, आपकी लाइफ में अगर अभी तक कोई व्यक्ति ऐसा नहीं आया है और अगर आने वाला है तो वो भी बहुत केयरिंग रहेगा, लविंग हस्बैंड रहेगा या लविंग वाइफ रहेगी, बहुत केयर करेंगे ये लोग आपकी। टेंशन मत लीजिए, वो आपके लिए बहुत अच्छा सोचते हैं, बहुत प्यार करते हैं और वो भी आपके लिए उतना ही सीरियस है जितने कि आप सीरियस है। तो सेकंड नंबर का कार्ड जिस किसी ने भी चूज़ किया है तो दोस्तों यकीन मानिए यूनिवर्स की तरफ से आपको बहुत अच्छा संकेत मिला है। यानी कि अगर आपने सेकंड नंबर चूज़ कर ही लिया है तो आपको भी किसी ने चूज़ कर लिया है, अब वो आपको नहीं छोड़ेंगे। टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, वो आपसे सच्चा प्यार करते हैं और आगे तक उस प्यार को वो निभा कर रहेंगे। वो भी आप ही के लिए उतने ही सीरियस है, बस कमी इस बात की है कि वो आपको दर्शाते नहीं है, वो आपको बताते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि वो अंदर से थोड़े से शर्मीले टाइप के हैं, वो अपना प्यार कभी भी दिखावे पर यकीन नहीं करते हैं। वो हमेशा आपको उस समय बताएंगे जब भी टाइम आएगा। जब भी टाइम आएगा वो अपने प्यार का बखान आपके सामने ज़रूर करते हैं, लेकिन ना तो वो तारीफ़ करने में इंटरेस्टेड है, ना ही अपने प्यार को दिखाने में इंटरेस्टेड है। वो व्यक्ति जैसा भी है वो हमेशा आपसे प्यार करेगा, सकारात्मक रहेगा और हाँ, हमेशा आपकी केयरिंग करेगा। यानी कि कुल मिलाकर सेकंड नंबर वाले जिस किसी ने भी कार्ड चुना है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा समय है, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए।
आने वाला समय यही बता रहा है कि आप जिस किसी से भी प्यार करेंगे वो व्यक्ति भी आपसे उतना ही प्यार करेगा और आपका प्यार सच्चा साबित होगा। अब बात करते हैं थर्ड नंबर के कार्ड की। थर्ड नंबर का कार्ड जिस किसी ने भी चूज़ किया, माय god, यूनिवर्स बता रहे हैं कि आपकी जोड़ी तो राम मिलाए जोड़ी के समान साबित होने वाली है, क्योंकि आपका जो पार्टनर रहेगा वो आपको पूरी तरह से हर जगह से सपोर्ट करेगा और रियली है वो आपसे बहुत बहुत प्यार करता है और बहुत केयरिंग भी है वो आपके लिए। साथ ही ये कार्ड यह भी बता रहा है कि जिस किसी ने भी इस कार्ड को चूज़ किया है वो बिल्कुल राजाओं महाराजाओं वाले ज़िंदगी जिएगा, उसे कभी लाइफ में कोई दिक्कत नहीं आएगी अपने पार्टनर की तरफ से। उनका पार्टनर उन्हें बिल्कुल बैठा के रखेगा, देखा जाता है ना अपने दिल में बैठा कर रखेगा, बिल्कुल महलों की तरह वो जीवन जिएंगे, उन्हें कहीं से भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। उनकी शादी जिस किसी भी व्यक्ति से होगी वो व्यक्ति बहुत अच्छा निकलेगा, उनकी बहुत केयर करेगा। साथ ही यह भी ध्यान रखिएगा कि आने वाले समय में अगर वो व्यक्ति आपको अभी तक नहीं मिला है तो 14 फरवरी के बाद में वो व्यक्ति आपको मिलेगा। उस व्यक्ति से रियली आपकी लव मैरिज, अरेंज मैरिज दोनों में से कुछ भी हो सकती है, लेकिन आपकी मैरिज ज़रूर उसी व्यक्ति से होगी। इसके साथ ही दोस्तों यह कार्ड यह भी बताता है कि अगर आपने मैरिज अपने घर वालों की मर्जी से करी, अपने घर वालों के खुशी से करी, तो यकीन मानिए यह रिश्ता दुनिया का सबसे बेस्ट रिश्ता होगा। जिस किसी ने भी ये कार्ड चूज़ किया, आपके रिश्ते को कभी किसी की नज़र नहीं लग सकती, आपका रिश्ता हमेशा स्थायी रहेगा, लॉन्ग टर्म तक, लाइफ तक आपका रिश्ता चलने वाला है। इसके साथ ही बीच बीच में कोई अड़चने अगर आएगी तो वो सिर्फ आपकी लव मैरिज की वजह से। इसलिए हम कह रहे हैं कि आपको घर परिवार के साथ में रहकर मिलकर उनकी खुशी से अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना है। अगर आप अभी किसी के साथ रिलेशन में हैं तो वो भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, सारा कन्फ्यूज़न अपने माइंड का हटा दीजिए। सामने वाला व्यक्ति आपकी बहुत केयर करता है, बस वो आपको दिखाता नहीं है, आपको जताता नहीं है, बताता नहीं है, लेकिन उसके दिल ही दिल में आप हो, दिलो दिमाग में आप छाए हुए, आपके अलावा उनकी लाइफ में और कोई ना तो था ना है और ना ही आगे हो सकता है। खैर पास्ट हर किसी का रहता है, तो अगर पास्ट उनका है तो आपको उनको भुलाते हुए आगे बढ़ना है, बात बात पे उनको टोन नहीं कसना, उन्हें परेशान नहीं करना है। सबका नेचर अलग अलग होता है, किसी का नेचर दिखाने का होता है और किसी का नहीं जताने का होता है। तो अगर उनका जताने का नहीं है तो आपको उसमें एडजस्ट करना है दोस्तों, लेकिन वो इंसान आपके लिए बहुत ही बेस्ट साबित होगा। तो चलिए दोस्तों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट्स बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखेगा। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।